नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल यादव और आप सभी का स्वागत है Invest Right की एक नई वीडियो में। दोस्तों आशा करता हूं आप सभी लोग कुशल मंगल होंगे और अपनी investment जर्नी को अच्छे से चला रहे होंगे। इस investment जर्नी में मुझसे अगर आपको किसी भी तरह की हेल्प की ज़रूरत हो, आप कंफ्यूज आ रहे हो किसी भी टॉपिक पर, कहीं भी आपको कोई कंफ्यूजन हो रहा हो, बिल्कुल बेझिझक आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। रिप्लाई मैं आप लोगों को ज़रूर करूंगा, वीडियो के माध्यम से करूंगा, क्योंकि रोज़ाना अब मेरी दो वीडियोज़ आपको मेरे चैनल पर देखने को मिल रही है, एक शाम के सात बजे, एक दोपहर के दो बजे। और दोस्तों साथ ही साथ अगर आपका पोर्टफोलियो कुछ इस तरह का है कि आप उसको रिव्यू कराना चाहते हैं या आपने अपने मन से कोई पोर्टफोलियो बनाया है, आप देखना चाहते हैं कि आपने जो पोर्टफोलियो बनाया है वो कैसा है, आप उसका रिव्यू चाहते हैं, तो आप मेरे दूसरे चैनल कहानीकार राहुल लोगो आप देख सकते हैं। इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, इस पर भेजिएगा, मैं वहां आपका पोर्टफोलियो ज़रूर रिव्यू करूंगा। क्योंकि देखिए पोर्टफोलियो रिव्यू मैं इस चैनल पर नहीं कर पा रहा हूँ, यहाँ काफ़ी कमेंट्स लोगों के पेंडिंग है, जो कन्फ्यूज़न है उनके, उनको मैं दूर करने की कोशिश कर रहा हूँ। साथ ही साथ पोर्टफोलियो रिव्यू के लिए मैंने दूसरा चैनल बनाया है, आप मुझे वहाँ ज़रूर फॉलो कीजिएगा, मैं वहाँ आपका पोर्टफोलियो ज़रूर रिव्यू करूँगा। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो lumpsum investment को लेकर है। काफ़ी लोगों के कमेंट्स हैं लमसम को लेकर, कन्फ्यूज़न है लोगों के मन में। दो कमेंट्स मैंने आज की वीडियो के लिए पिक किए हैं, तो दोनों कमेंट्स पर साथ साथ बात करेंगे। दोनों का जो कमेंट्स है दोनों सेम ही है, लमसम के लिए दोनों को investment करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। और आप सभी लोग वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखिएगा और समझिएगा, क्योंकि यहाँ एक एक चीज़ मैं आप सभी को समझाऊंगा बिल्कुल सिंपल भाषा में। चलिए पहले कमेंट्स पर आ जाते हैं। देखिए एक जो कमेंट्स है वो दमिंदर जाट करके कुछ मेल आईडी से कमेंट है, नाम इन्होंने मेंशन नहीं किया है। इनको पाँच पाँच लाख रुपए लमसम करने हैं और एसबीआई के फंड में ही करने हैं। अब देखिए इन्होंने कमेंट किया है कि एसबीआई के फंड में ही करना है। अब मैं एसबीआई के फंड्स पर वीडियो बनाता हूं तो कुछ लोग कमेंट्स मुझे करते हैं कि सर आपका एसबीआई के साथ कोई टाई अप हो गया है क्या, आपकी काफ़ी सारी वीडियोस एसबीआई की आ रही हैं। देखिए मेरी वीडियोस एसबीआई पर आएगी, एचडीएफसी पर आएगी, ये आप लोगों के ऊपर ही डिपेंड करता है। जिस तरह के कमेंट्स मेरे पास आते हैं मैं डायरेक्टली कमेंट्स पर ही वीडियो बनाता हूं, क्योंकि मैं अपने मन से वीडियो बनाता ही नहीं हूं। जैसे कमेंट्स आते हैं उसी तरह से मैं उनको फंड्स को समझाने की आप लोगों को कोशिश करता हूँ। अब देखिए जैसे सर का कमेंट है, इनको एसबीआई में ही invest करना है। अब देखिए ऐसा भी नहीं है कि मैं इनको कहूँ कि आप एसबीआई छोड़ के एचडीएफसी में invest कीजिए, क्योंकि एसबीआई के रिटर्न्स भी काफ़ी बढ़िया हैं। तो अगर ट्रस्ट है किसी का, विश्वास है एसबीआई पर, तो बिल्कुल एसबीआई में investment करना चाहिए। तो मैं फंड आपको एसबीआई में अच्छा बता सकता हूँ। तो इसीलिए जो मेरी वीडियोज़ हैं वो आप लोगों के कमेंट्स पर ही डिपेंड करती है। ऐसा मैं नहीं करता हूँ कि आपको ज़बरदस्ती मैं एस बी आई के फंड्स ही आपको सजेस्ट करूँ या एच डी एफ सी के फंड्स ही सजेस्ट करूँ, ऐसा नहीं मिलेगा आपको यहाँ चैनल पर। और देखिए एक दूसरा कमेंट भी आया हुआ है, सत्येंद्र यादव जी का कमेंट है। इनका कहना है कि इनको एक लाख रुपए लमसम में invest करने हैं, लेकिन तीन जगह उस पैसे को ये बांटना चाहते हैं, पचास पैंतीस हज़ार, तीस हज़ार और फिर पैंतीस हज़ार, पैंतीस पैंतीस तीस, तीन फंड्स लेना चाहते हैं। एक लाख रुपए लमसम ये करना चाहते हैं। इनका कहना है कि मैं मिड कैप और स्मॉल कैप में invest कर दूं तो कैसा रहेगा। चलिए, तो सबसे पहले तो सर दोनों लोगों का आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel invest right पर। मैं सभी व्यूवर्स की तरफ से आपका स्वागत करता हूं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। आपका कंफ्यूजन दूर करने की पूरी पूरी कोशिश मैं अपनी तरफ से यहाँ पर करने वाला हूँ। आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए, lumpsum के ऊपर आज की पूरी वीडियो ये होने वाली है, lumpsum investment के ऊपर। अब देखिए, एक लाख रुपए पहले सत्येंद्र यादव जी के लिए बात कर लेते हैं। एक लाख रुपए का इनको lumpsum करना है, ड्यूरेशन इनकी कम है, ये अगले तीन से पाँच साल के लिए investment करना चाहते हैं। इसको तीन जगह पैसे को ये बांटना चाहते हैं, डाइवर्सिफाई करना चाहते हैं पैसे को। अच्छी बात है, लेकिन देखिए ड्यूरेशन आपकी कम है और आप मिड कैप स्मॉल कैप में investment करना चाहते हैं, वो मेरे हिसाब से आपके लिए ज़्यादा रिस्की हो सकता है। आप स्मॉल कैप मिड कैप को तीन से पाँच साल के लिए छोड़ दे तो मेरे हिसाब से ज़्यादा ठीक रहेगा। बाकी देखिए मार्केट कंडीशंस फ्यूचर में कुछ भी हो सकती है, ऐसा भी हो सकता है कि रिटर्न्स आपको पाँच साल में मिड कैप अच्छे दे दे, लेकिन फिर भी कम अवधि के लिए मैं आपको कहूँगा कि आप थोड़ा सा हाइब्रिड फंड्स की तरफ चले जाएँ तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। अब हाइब्रिड फंड्स में अगर आप जाते हैं तो आप बैलेंस एडवांटेज फंड की तरफ जा सकते हैं। बैलेंस एडवांटेज फंड, ये फंड आपके लिए मेरे हिसाब से ज़्यादा सूटेबल रहने वाला है। बेनिफिट क्या है? बेनिफिट इसमें ये होना है कि ये एक डायनामिक एसेट एलोकेशन वाला फंड है, यानी कि मार्केट कंडीशन के हिसाब से अपने आप को चेंज करता है। ये पैसा डेट में भी invest करेगा, ये पैसा इक्विटी में भी invest करेगा। अब मार्केट कंडीशन अगर ऐसी बनती है कि इक्विटी में पोर्शन बढ़ा देना चाहिए तो फंड मैनेजर बढ़ा सकते हैं, और अगर मार्केट कंडीशन ऐसी बनती है कि डेट में पोर्शन पैसे का बढ़ा देना चाहिए तो फंड मैनेजर वहाँ पैसे का पोर्शन बढ़ा देते हैं। इसलिए कम ड्यूरेशन के लिए आप इस फंड को, बैलेंस एडवांटेज फंड को देख सकते हैं। बल्कि ये फंड भी मैं इसलिए आपको सजेस्ट कर रहा हूँ क्योंकि आप थोड़े से एग्रेसिव टाइप के इन्वेस्टर मुझे लग रहे हैं जो रिस्क लेने के लिए तैयार हैं। नहीं तो फिर कंजर्वेटिव हाइब्रिड फंड है जहां रिस्क और भी कम है लेकिन वहां रिटर्न्स भी कम है। तो बैलेंस एडवांटेज फंड आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। आप बिना डाइवर्सिफिकेशन के डायरेक्ट एक लाख रुपए इस फंड में भी invest कर सकते हैं। और अगर आपको डाइवर्सिफिकेशन करना ही है, ज़रूरी है, आप पचास हज़ार रुपये बैलेंस एडवांटेज फंड में invest कर सकते हैं और बाकी के पचास हज़ार रुपये आप चाहें मिड कैप आप कह रहे हैं, बल्कि आप मिड कैप को छोड़ दें तो मेरे हिसाब से ज़्यादा ठीक रहेगा क्योंकि ड्यूरेशन आपकी कम है। आप क्या कर सकते हैं, आप इसको इंडेक्स फंड रख सकते हैं। इंडेक्स फंड कौन सा? Nifty fifty.
अब आप इसमें यूटीआई निफ्टी फिफ्टी को देख सकते हैं, यूटीआई निफ्टी फिफ्टी। यहाँ क्या बेनिफिट होगा, यहाँ आपके जो पचास हज़ार रुपये होंगे ये इंडिया की डायरेक्टली टॉप फिफ्टी कंपनीज में invest कर दिए जाएंगे और एक्सपेंस रेशियो का भी आपको यहाँ बहुत बेनिफिट देखने को मिलेगा निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स फंड में। देखिए आपके शॉर्ट ड्यूरेशन का investment है, इसीलिए मैं आपको ये फंड सजेस्ट कर रहा हूँ। अब बात करूं अगर मैं देखिए यहाँ पर रिटर्न्स की, अगर मैं एच डी एफ सी के बैलेंस एडवांटेज फंड की बात करूं, यहाँ पर एच डी एफ सी लिख लीजिए आप, एच डी एफ सी का बैलेंस एडवांटेज फंड है, इसमें आप investment कर सकते हैं। देखिए रिटर्न्स की अगर मैं बात करूं, एच डी एफ सी के रिटर्न्स की बात करूं, पास्ट के टेन ईयर्स में लगभग लगभग सोलह से सत्रह परसेंट के आसपास के शायद रिटर्न्स इस फंड ने बनाए थे। मैं एक बार चेक कर लेता हूँ, H D F C balance advantage fund को मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। रिटर्न्स काफ़ी बढ़िया है, सोलह सत्रह परसेंट के आसपास के रिटर्न्स इस फंड ने बनाकर हमें दिए भी हैं पास्ट में। एक बार कंफर्म कर लेते हैं। चलिए H D F C balance advantage fund last ten years के रिटर्न्स हम अट्ठारह परसेंट के रिटर्न्स, देखिए अट्ठारह परसेंट के रिटर्न्स पास्ट में इस फंड ने हमें जनरेट करके दिए हैं, अट्ठारह पॉइंट छब्बीस। अगर मैं U T I Nifty fifty fund की बात करूं तो यहाँ लगभग आपको चौदह परसेंट के आसपास के रिटर्न्स इस फंड ने जनरेट किए हैं। तो ये पोर्टफोलियो आपके लिए मेरे हिसाब से ज़्यादा बैलेंस वाला रहेगा, ये आपके लिए ज़्यादा प्रॉफिटेबल रह सकता है अगले पाँच साल के लिए। बहुत ज़्यादा रिस्क में पैसे को डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर आपकी ड्यूरेशन दस साल से ऊपर होती तो आप मिड कैप में invest कर सकते थे। तो एक बार आप देखिएगा, इन दोनों फंड्स को आप चेक कीजिएगा, फंड्स दोनों बढ़िया हैं, आप इसमें investment कर सकते हैं। चलिए, और देखिए रिटर्न्स की अगर मैं बात करूं, अट्ठारह परसेंट यहाँ मिले हैं, चौदह, ये पास्ट रिटर्न्स मैं आपको बता रहा हूँ। तो अगर आप इनको दोनों को देखेंगे, औसत रिटर्न्स भी दोनों में अगर आप पचास पचास हज़ार भी invest करते हैं तो काफ़ी बढ़िया रिटर्न्स आपको फ्यूचर के लिए देखने को मिल सकते हैं। देखिए बहुत ज़्यादा रिटर्न्स मिलना मेरे हिसाब से अच्छी बात नहीं है, रिटर्न्स अच्छे मिलने चाहिए। अच्छे रिटर्न से मतलब है अगर हमें ऑन एन एवरेज पंद्रह से सोलह परसेंट के रिटर्न्स हमें अपने पोर्टफोलियो में मिलते हैं तो मेरे हिसाब से वो रिटर्न्स सफिशेंट है, क्योंकि बहुत ज़्यादा रिटर्न्स के चक्कर में कई बार हमें बहुत ज़्यादा लॉस भी देखने को मिल सकता है। चलिए अब बात करते हैं अगले कमेंट की। अगला जो कमेंट है उनको पाँच लाख रुपए का lumpsum investment करना है और एस बी आई में ही ये करना चाहते हैं। ड्यूरेशन इन्होंने मुझे नहीं बताई है, पाँच लाख रुपए का lumpsum investment इनको करना है, एस बी आई में ही करना है, ये क्लियर है। देखिए अब ये डिपेंड करेगा आपके रिस्क लेने की टॉलरेंस पर कि आप कितना रिस्क ले सकते हैं। देखिए सब कुछ आपके रिस्क लेने की टॉलरेंस पर ही यहाँ डिपेंड करता है। देखिए अगर आप थोड़ा सा मतलब एक प्योर इक्विटी फंड्स में ही invest करना चाहते हैं, देखिए एक तो यू टी आई आपको देखने को मिल जाएगा निफ्टी फिफ्टी, इसमें आप जा सकते हैं एस बी आई के फंड में। चलिए वो एक बार हम चेक कर लेते हैं कि उस फंड के रिटर्न्स कैसे हैं।
S B I का जो इंडेक्स फंड हमें देखने को मिलता है उसके रिटर्न्स हम लोग चेक कर लेते हैं। वो काफ़ी बढ़िया ऑप्शन आपके लिए हो सकता है क्योंकि एक्सपेंस रेशियो का बेनिफिट आपको देखने को मिलता है S B I Nifty index fund में। S B I Nifty index fund, इस फंड को आप देख सकते हैं। यहाँ आपका पैसा इंडिया की टॉप फिफ्टी कंपनीज में invest किया जाएगा। देखिए फंड साइज की बात करूं, छः हज़ार एक सौ बावन करोड़ का हमें देखने को मिलता है। सबसे बढ़िया जो प्लस पॉइंट इस फंड का है, zero point zero five percent का एक्सपेंस रेशियो देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही कम है। ये आपके फ्यूचर के लिए काफ़ी बेनिफिशियल साबित हो सकता है। चलिए अब बात करते हैं रिटर्न्स की। देखिए लास्ट के फाइव इयर्स में अट्ठारह परसेंट के रिटर्न्स इस फंड ने बनाए हैं, लेकिन हम लास्ट के टेन इयर्स के रिटर्न्स देखें, थोड़ा लॉन्ग ड्यूरेशन के रिटर्न्स देखें तो fourteen point four six percent के रिटर्न्स इस फंड ने जनरेट किए हैं। लगभग साढ़े चौदह परसेंट के रिटर्न्स बनाकर दिए हैं। काफ़ी बढ़िया रिटर्न्स हैं। देखिए अगर आप इक्विटी फंड्स में invest करना चाहते हैं तो निफ्टी फिफ्टी जो इंडेक्स फंड है ये काफ़ी बढ़िया कैटेगरी हमें देखने को मिलती है, क्योंकि यहाँ आपका पैसा डायरेक्टली इंडिया की टॉप फिफ्टी कंपनीज में invest कर दिया जाएगा, बस जो बड़ी बड़ी पचास कंपनियां होंगी। बाकी इसमें कोई ऐसा नहीं है कि आपका पैसा बहुत ज़्यादा हाई रिस्क वाली कंपनियों में invest किया जाएगा। तो डायरेक्टली टॉप फिफ्टी कंपनीज में invest करना चाहते हैं तो आप निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स फंड में invest कर सकते हैं। बाकी अगर आप भी एग्रेसिव इन्वेस्टर हैं, आप और ज़्यादा रिस्क मार्केट में लेना चाहते हैं तो फिर आप मिड कैप के साथ जा सकते हैं। अगर आपकी ड्यूरेशन दस साल से ज़्यादा है तब, अगर ड्यूरेशन कम है तो फिर आप इस फंड के साथ जाइए, पाँच और दस साल के बीच में है। और अगर आपकी ड्यूरेशन ज़्यादा भी है लेकिन आप कम रिस्क वाले फंड में जाना चाहते हैं तो भी आप इस फंड में invest कर सकते हैं। चलिए थोड़ी सी कैलकुलेशन मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप पाँच लाख रुपए का लमसम इस फंड में करते हैं तो कितना बेनिफिट देखने को मिल सकता है। ये जस्ट एग्जांपल के लिए मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि रिटर्न्स कम या ज़्यादा हो सकते हैं। पाँच लाख रुपए का investment अगर हम करते हैं, रिटर्न्स फोर्टीन पॉइंट फोर सिक्स है। फ्यूचर में अगर मैं फोर्टीन भी मैं लेकर चलता हूँ, क्योंकि देखिए निफ्टी फिफ्टी जो ये इंडेक्स फंड्स होते हैं इसमें लगभग चौदह पंद्रह परसेंट के आसपास का रिटर्न्स हमें कंटिन्यूसली देखने को मिलता है। बहुत ज़्यादा इन फंड्स में बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन रिटर्न्स में नहीं रहता है क्योंकि ये डायरेक्टली टॉप फिफ्टी कंपनीज में ही पैसा invest करते हैं। और देखिए जो बड़ी बड़ी कंपनीज है ना, उनकी ग्रोथ कम होती है लेकिन वो कंटिन्यूसली स्टेबिलिटी मानकर चलिए आप हमें रिटर्न्स में देखने को यहाँ से मिलती है। चलिए अगर आप पंद्रह साल के लिए पैसे को invest करके छोड़ देते हैं अपने पाँच लाख रुपए को, पाँच लाख रुपए आप मानकर चलिए आप invest करते हैं, रिटर्न्स ऑन एन एवरेज जो रिटर्न्स हमें पास्ट में मिले हैं, मैं चौदह परसेंट के यहाँ एग्जांपल के लिए रख रहा हूँ। ड्यूरेशन फिफ्टीन इयर्स की, अगर आप पंद्रह साल के लिए पाँच लाख रुपए अपने छोड़ देते हैं तो पाँच लाख रुपए की जो वैल्यू है वो बढ़कर हो जाएगी पैंतीस पॉइंट सिक्स एट लाख, लगभग साढ़े पैंतीस लाख रुपए। वहीं अगर आपके पास टाइम पीरियड ज़्यादा है, आप बीस साल के लिए छोड़ते हैं तो वैल्यू हो जाएगी sixty eight lakh twenty years की ड्यूरेशन पर। और अगर आपके पास और टाइम है, आप ट्वेंटी फाइव इयर्स की ड्यूरेशन पर कैलकुलेशन देखें तो यही वैल्यू हो जाएगी one point three two crore, एक करोड़ बत्तीस लाख रुपए, अगर आप पच्चीस साल तक अपने पैसे को यहाँ होल्ड रखते हैं। तो दोस्तों यही आज का टॉपिक था लमसम। अगर आप लोग भी एक मुश्त अपने पैसे को मार्केट में invest करना चाहते हैं, mutual fund में invest करना चाहते हैं, तो कुछ इस तरह के ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं, आप इसमें invest कर सकते हैं। बाकी देखिए, अगर आप एग्रेसिव इन्वेस्टर हैं, आपकी ड्यूरेशन अच्छी है, आप थोड़ा सा रिस्क लेने के लिए तैयार हैं, आप लोग मुझे कमेंट कीजिएगा, फिर मैं और फंड्स आपको सजेस्ट यहाँ पर करूँगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि टॉपिक आपको पूरी तरह से क्लियर हुआ होगा। फिर भी कोई कंफ्यूजन हो आप लोग मुझे दोबारा कमेंट कर सकते हैं, रिप्लाई मैं आप लोगों को ज़रूर करूँगा। बाकी दोस्तों ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, एजुकेशनल पर्पस वीडियो आप लोगों के लिए बनाया गया है। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा, पसंद आई हो तो लाइक शेयर भी कीजिएगा और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं इसको भी सब्सक्राइब आप ज़रूर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।